हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो एक बार से फिर हाजिर हूं मैं रमन रीजनिंग फैकल्टी, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का तहे दिल से Doubtnut के बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर। तो जुड़ जाइएगा। आज हम बैंकिंग की क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़ने वाले हैं। वो बैंकिंग के अकॉर्डिंग देखा जाए तो मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर है सिटिंग अरेंजमेंट, यानी कि बैठक व्यवस्था पढ़ेंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट और उसके बाद ट्रिक्स जानेंगे लेक्चर नंबर 1 में। तो चलिए भाई, हो जाइए तैयार आप सभी लोग एक बार शानदार तरीके से और जुड़ जाइए शाम 5 बजे की क्लास में एक बार रमन सर के साथ। तो चलिए बच्चों, आज हम पढ़ेंगे सिटिंग अरेंजमेंट यानी कि बैठक व्यवस्था। तो चलिए भाई, किट्टी जी आ चुकी हैं। गुड इवनिंग बेटा, कैसी हो? चलो बेटा, तो सबसे पहले एक इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए, Doubtnut ने एसएससी जीडी का इंग्लिश और हिंदी मीडियम में कंप्लीट वीआईपी कोर्स लॉन्च कर दिया है। आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। ये बैच क्यों है खास, यहाँ पे क्या मिलेगा, तो ये कोर्स क्यों है बेस्ट, यहाँ पे मिलेंगे टॉप के वो टीचर्स जो कि आपको पढ़ाएंगे, नोट्स भी आपको दिए जाएंगे साथ के साथ, नोट्स के साथ साथ डाउट क्लियरिंग कमेंट। अगर आपको कोई भी डाउट आएगा, कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आप यहां पे लिखोगे। डाउट के साथ साथ क्लास की पीडीएफ भी आपको दी जाएगी, पीडीएफ के अलावा होमवर्क भी दिया जाएगा और वीकली मॉक टेस्ट भी होगा। तो ये सारी की सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं कंप्लीट एक पैकेज में। वो है आप लोगों का क्या, एक वीआईपी कोर्स। ठीक है, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप इस कोर्स को परचेज करना चाहते हो तो कैश ऑन डिलीवरी सीओडी पर भी उपलब्ध है। कोर्स से जुड़ी कोई भी जानकारी लेने के लिए आप इस नंबर पर कांटेक्ट करें 01247158250, या कमेंट में लिख दें कि क्या आप लोग एसएससी जीडी का वीआईपी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं। तो चलिए भाई, यहां तक जुड़ जाइए। तो भाई देखो कौन कौन आ चुका है, चित्रा आ चुकी है, बहुत बढ़िया, करिश्मा, किट्टी। चलिए भाई, तो आप सभी लोगों का तहे दिल से एक बार स्वागत करता हूं बच्चों। और आपको एक बार दोबारा से बोला जाता है क्या, तो good evening to all of you मेरे प्यारे बच्चों। एक बार जुड़ जाइए आप सभी लोग। चलिए मेरे भाई, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार मेरे प्यारे बच्चों। चलिए भाई, तो किट्टी जी आ चुके हैं, निकिता चार हमेशा की तरह, करिश्मा केवल, क्या बात है। तो आवाज बिल्कुल आ चुकी है मेरे भाई, don't worry, घबराओ मत। तो चलिए बेटा, सबसे पहले ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान छम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। तो क्या कहते हो मेरे भाई, ना संघर्ष ना तकलीफ अब क्या मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान जम जाते हैं। जब आग लगी हो सीने में तो आग किसकी लगनी चाहिए? तो आग लगनी चाहिए सरकारी नौकरी की। और एक बार ध्यान रखना, एक बार सरकारी नौकरी लगी नहीं कि ये दुनिया तुम्हारी नहीं हुई। तो चलिए भाई, एक बार आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं अपनी शाम 5 बजे की क्लास में। आज का टॉपिक है शानदार सिटिंग अरेंजमेंट। चलिए तो सुनील मिश्रा जी बहुत बढ़िया किट्टी, एक बार करेंगे थम्स अप और हो जाओ तैयार, क्योंकि अब आपको चाहिए सरकारी नौकरी, और सरकारी नौकरी पाना है तो भैया संघर्ष करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, लगन लगानी पड़ेगी। किससे? तो लगन लगानी पड़ेगी सब्जेक्ट के साथ, मेहनत करनी पड़ेगी और एक बार में ही सरकारी नौकरी हो जाएगी फाइनल। तो चलिए बहुत अच्छे मेरे बच्चों, बहुत ही शानदार, गजब, लाजवाब। तो चलिए भैया हो चुका है क्विज का समय, क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो हो जाओ रेडी आप सभी लोग शानदार तरीके से। लगातार क्वेश्चंस आएंगे आपके सामने। चित्रा जुड़ चुकी है, करिश्मा आ चुकी है, किट्टी, चित्रा, सुनील मिश्रा, क्या बात है मेरे प्यारे बच्चों। ये आ चुका है पहला क्वेश्चन, तो जल्दी से बताएंगे इसका आंसर, मिसिंग नंबर का क्वेश्चन। चलिए तो भैया जल्दी से आपके सामने आएगा, पॉपअप आ चुका है और ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। तो चलिए आपके पास है 20 सेकंड का समय और आप देंगे इसका करेक्ट आंसर। तो चलिए बच्चों जल्दी जल्दी बताइए क्या आंसर होगा फर्स्ट वाले क्वेश्चन का। चलिए मेरे बच्चों बहुत बढ़िया, ये आ चुका है क्वेश्चन नंबर सेकंड आपकी स्क्रीन के ऊपर, बहुत शानदार। तो सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, बहुत बढ़िया चित्रा, करिश्मा, किट्टी, फटाफट। उसके बाद अब रिजल्ट की बात करें, क्या रिजल्ट रहा आप लोगों का। तो ये आ चुका है आपके सामने दूसरा क्वेश्चन क्विज का। चलिए बहुत ही शानदार, गजब, बहुत बढ़िया मेरे भाई, क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आ चुका है। दूसरे क्वेश्चन के बाद ये आ चुका है तीसरा क्वेश्चन। चलिए तो तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, बहुत बढ़िया मेरे बच्चों, बहुत ही शानदार, गजब, क्या बात है। मेरे को आज 5 के 5 क्वेश्चन सही चाहिए भाई। तो तीसरा क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। चलिए एक और यानी कि फोर्थ क्वेश्चन आ चुका है, ये आपका नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। तो चलिए भाई नंबर सीरीज का फोर्थ क्वेश्चन है, 2311 4529 क्वेश्चन मार्क दिया गया है, 8989 के बाद क्या आएगा। चलो तो ये है आपका फोर्थ क्वेश्चन यानी कि चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर। चलिए बहुत ही बढ़िया, उर्दू परफॉर्मेंस, क्या बात है मेरे प्यारे बच्चों, बहुत ही शानदार। चौथा क्वेश्चन ये रहा आपका पांचवा क्वेश्चन। चलो तो ये आ चुका है फिफ्थ वाला क्वेश्चन, लगा दो लॉजिक, क्योंकि कहते हैं ना सरकारी नौकरी पानी है तो भैया बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ध्यान रखना। चलो चलिए तो ये है पांचवा क्वेश्चन, आपकी स्क्रीन के ऊपर देना होगा सही जवाब, बहुत ही शानदार। तो चलिए हो जाओ तैयार, अब बता दो अपना रिजल्ट क्या रहा। 5 क्वेश्चन थे लगातार, 5 में से कितने क्वेश्चन गए सही और कितने हो गए मेरे भैया गलत। बता दो कि 5 में से फाइनली कितने मार्क्स आप लोगों के बने। तो जल्दी जल्दी लिख दो मेरे भाई, चित्रा, कृष्णा, किट्टी, सुनील मिश्रा, फटाफट लिख दो कि 5 में से कितने क्वेश्चन सही थे और कितने क्वेश्चन हो गए गलत। तो बहुत ही शानदार, जल्दी जल्दी बता दो अपने जवाब, क्या है आंसर आप लोगों का। चलिए भाई, तो चित्रा, करिश्मा, किट्टी फटाफट बता दो। 3 क्वेश्चन आंसर ठीक था, बहुत बढ़िया। 2 गलत हो गए, कोई बात नहीं, 2 गलत थे, 3 सही हो गए। चलिए बहुत बढ़िया। बाकी लोग बताओ क्या होने वाला है। चलिए तो जल्दी जल्दी बता दो मेरे बच्चों। किट्टी के 2 गलत थे, चित्रा के 3 क्वेश्चन का आंसर ठीक था। चलिए तो भैया करिश्मा बेटा जल्दी से, सुनील मिश्रा फटाफट बताओ मेरे बच्चों। चलिए तो देख लेते हैं क्या क्या क्वेश्चन थे। पहला क्वेश्चन था आपका इस तरीके से 173 ब्रैकेट में 24 था, यहां था 526, फिर था 431, फिर था 18 यानी कि 18, फिर था 325 325, फिर था 253, फिर था आपका क्वेश्चन मार्क 471 ब्रैकेट में क्या आएगा। तो बताओ लॉजिक क्या होगा। चलिए भाई तो लॉजिक बताओ, इस वाले क्वेश्चन का लॉजिक क्या होगा, फटाफट बता दो जल्दी से, कमेंट सेक्शन में लिख डालो इस क्वेश्चन का लॉजिक क्या होने वाला है। 173, 526, 431, 325, 253, 471 का आंसर क्या होगा, फटाफट बता दो शानदार तरीके से मेरे बच्चों, प्यारे बच्चों, कि लॉजिक क्या होगा। कोई बता पाएगा? तो देखो भैया किसी का भी कोई आंसर नहीं मिल रहा, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। इन सबका सम करना था डिजिट का। यहां पे 1 हो गया, 1 में 7 जोड़ोगे, 7 में 3 जोड़ोगे, ठीक है ना। तो 7 और 1 8 और 3 कितना हो गया, 11 आ गया। अब इनका तीनों को जोड़ना था तो ये कितना आ जाएगा, 5 2 7 और 6 13, 13 और 11 कितना हो गया, 24 हो गया। सारी डिजिट का सम करना था, सारी की सारी डिजिट मेरे भाइयों। तो यहां देखो 4 3 7 और 1 कितना हो गया, 8 ये हो गया। 3 2 5 और 5 कितना हो गया, 10 हो गया। और 10 में 8 जोड़ोगे मेरे बच्चा तो 18 आ गया। अब यहां कर दो 5 2 7 और 3 कितना हो गया, 10 ये हो गया बेटा। और 4 7 11 और 1 कितना, 12। और 12 और 10 जोड़ के कितना आएगा, तो 12 और 10 जोड़ के 22 आएगा। बहुत ही आसान सा जवाब, ए वाला परफेक्ट जवाब होगा। सारी की सारी डिजिट को आपस में जोड़ना था भाई। 7 8 3 11, 5 17, ठीक है ना, 11 5 16, 2 18 और 6 24, तो यहां हो गया, ठीक है।
4 3 7 और 1 8 ये हो गया, 8 और 3 11 और 5 16 2 18 ये हो गया, तो 5 2 7 और 3 10, 4 14 7 21 और 1 22। बताओ यहां तक बात सबको क्लियर हो गई। चलिए भाई थम्स अप कर देंगे। चित्रा, करिश्मा, किट्टी बहुत ही शानदार। निकिता चाहर बेटा कहां चले गए, जल्दी जल्दी आ जाओ, एक बार कर दो थम्स अप। यहां तक बात सबको क्लियर हो गई होगी। बहुत ही इजी क्वेश्चन था, देखते ही आंसर बन रहा था। इस वाले क्वेश्चन का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि 22 होगा। बहुत ही शानदार। चलिए ये वाला क्वेश्चन था, बताओ इसका आंसर क्या दिया था। बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, जल्दी जल्दी बता दो मेरे बच्चों, बहुत ही बढ़िया, फटाफट बता दो। इस वाले क्वेश्चन का क्या था, 3 6 2 121, 10 2 3 225, 6 1 के बाद क्या होगा। चलिए तो भाई इस वाले क्वेश्चन का क्या जवाब होने वाला है, फटाफट बता दो जल्दी से, क्या आंसर बनेगा, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। बहुत ही इजी है, अगर ध्यान से करोगे तो तुरंत बता दोगे इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बता दो। बी होगा, बहुत बढ़िया, शानदार, बी होने वाला। बाकी लोग बताओ, फटाफट बताओ बच्चा क्या होगा, इजी क्वेश्चन है, देखते ही बन जाएगा, बहुत ही बढ़िया। क्या होगा, बी होगा, ए होगा, सी होगा, डी होगा, जल्दी जल्दी बता दो अपने रिप्लाई में, बी होगा। चलिए भाई बी आ रहा है सबका, तो देखो मेरे बच्चा 3 होगा, 3 का मतलब क्या हो गया, अब 3 आएगा। चलिए भाई ऐड करके कर देंगे स्क्वायर, बिल्कुल सही। तो देखो 3 और 6 कितना हो गया 9, 9 और 2 कितना 11, तो 11 का स्क्वायर 121 हो गया, बिल्कुल सबको ऐड कर दो। 10 और 2 12 और 3 कितना बेटा 15, यानी कि 15 का स्क्वायर 225 यानी 225। अब 6 और 1 कितना हो गया 7, अब 7 में कितना जोड़ना पड़ेगा तो 3 जोड़ना पड़ेगा, तो 7 और 3 कितना होगा 10, और 10 का स्क्वायर होगा 100। इसका मतलब ऑप्शन कौन सा आएगा, बी वाला परफेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल सही जवाब, एकदम शानदार जवाब दे दिया आप लोगों ने। सबको जोड़ के स्क्वायर करेंगे, सबको जोड़ के क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, ये वाला क्लियर है। चलिए अगले वाले पर चलते हैं, क्वेश्चन और था, देखते हैं कौन देगा इसका जवाब। यहां था 14 16 18 था, ठीक है ना, 26 26 22 22 18 18, 10 यहां था, 12 यहां था, तो यहां पूछा गया है क्या आएगा, जल्दी बताओ क्या आंसर आएगा। बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, गजब मेरे भाइयों। तो चित्रा, निकिता, चाहर, करिश्मा, फटाफट बता दो आंसर, बहुत ही शानदार, गजब। चलिए तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर बताओ ये कैसे आएगा, ठीक है ना, 14 16 18 26 22 18 और 10 कैसे आएगा, फटाफट बताओ इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ इसका लॉजिक क्या होने वाला है।
फाइनली। तो जल्दी जल्दी बताइएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, देखते ही बन जाएगा। बताओ बेटा क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? चित्रा, निकिता 4, 14 16 18, 26 22 18, 10 बराबर क्या आएगा? 14 आएगा। चलो भाई चित्रा का आंसर आ गया 14 यानी कि 14। बहुत ही बढ़िया, जल्दी जल्दी बता दो अपने आंसर क्या होने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। किट्टी का 14, बहुत बढ़िया। तो हम सब के साथ बता दो बच्चों, ये बहुत ही इजी है, लॉजिक भी बता दिया करो। शानदार मेरे बच्चों, बहुत ही बढ़िया। चलो भाई तो जल्दी जल्दी बता दो आंसर क्या होगा, फटाफट बता दो। चलिए भाई तो देखो भाई यहां कितना हो गया 14 और 26 कितना हो गया, तो ये हो गया 40, 40 में 4 का भाग दो तो ये हो गया 10 बार जाएगा। कितनी बार? 10 बार। ऊपर की दोनों संख्याओं को जोड़ के 4 से भाग देना है। 16 और 12 कितना है, तो कहोगे 8 ये हो गया और यहां पे कितना हो गया 3 हो गया, ठीक है ना। कितना है 6 और 2 8, 2 और 1 3, ठीक है ना। 14 26 40, 4 से भाग दे दो। 16 और 22 कितना हो गया, तो कहोगे 2 और 1 3 हो गया। चलो ठीक है ना, 16 और ये 22, हाँ जी ठीक है ना, हाँ यही लॉजिक आएगा। 10 और 2 कितना 12, 12 और 2 कितना 14, ऐसा लॉजिक होगा क्या? चलो नहीं, ये लॉजिक गलत बता रहे हो, लॉजिक डिफरेंट होगा। 14 और 16 कितना हो गया, 6 और 4 10 की 0, ये भी नहीं आएगा, लॉजिक कुछ डिफरेंट आएगा। जल्दी बताओ क्या होगा। 14 और 26 40 होगा, तो जल्दी जल्दी बताओ 14 किस तरीके से आएगा। किट्टी का आंसर है 10 और 2 12, 10 और 2 12 आएगा, ठीक है ना। 10 और 2 12 और 2 14, ये लॉजिक तो नहीं होगा, कुछ लॉजिक डिफरेंट आएगा। करिश्मा का 9 आ रहा है, फटाफट बताओ लॉजिक क्या होगा। लॉजिक कुछ डिवाइड का करके होगा। चलो भाई तो लॉजिक क्या होने वाला जल्दी बता दो फटाफट। देखो भाई इतना देखने की क्या जरूरत थी, मैंने बताया ना इसी तरीके से करना है। ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, तो ये 14 26 10 है, 16 22 12 18 18 का लॉजिक बताओ क्या होगा। ये लिखा है करिश्मा निकिता 4 का 14 था, करिश्मा का 9 था, किट्टी बेटा 14 होगा, ठीक है ना। 14 तो है, सबको 2 को ऐड करना है सर, ठीक है, 2 को ऐड करना है, फिर कितने का डिवाइड करना है ये और बता दो। चलो 2 को ऐड करना है तो ये तो इजी था, बस लॉजिक देखो, यहां देखो, यहां पे देखोगे ये कितना था 10, 10 के बाद 2, 2 कितना हो गया तो 10 और 2 12, 12 में 2 जोड़ोगे तो कितना 14 आंसर होगा। बिल्कुल सही जवाब, आंसर क्या आएगा सी वाला होगा। बहुत ही बढ़िया, 2 को ऐड करना है। अब सवाल ये होता बेटा ये 2 को ऐड कैसे किया ये और बता दो, तब बात समझ में आएगी कि दोनों को ऐड कैसे कर लिया। चलो भाई चलिए फटाफट 14 14 14, मोहित वर्मा भी 14 कह रहे हैं भैया, बहुत ही बढ़िया शानदार 14 तो हो गया, पर ये कैसे आया ये और बताओ। तो भैया सुनो मेरी बात, यहां पे 4 14 और 4 26 जोड़ दो तो ये कितना हो जाएगा, 40 में 4 का भाग दोगे तो 4 2.5 40 आ जाएगा। यहां पे कितना हो जाएगा, तो यहां पे देख लो, यहां पे 2 3 4, ठीक है ना, यहां पे 4 से भाग दोगे, ठीक है ना, तो 12 बार जाएगा, कितनी बार, 12 बार, 18 और 18 36 आएगा, ठीक है ना। यहां पर 12 आना चाहिए था, ये गड़बड़ दे रखा है क्वेश्चन, ठीक है ना, कुछ तो गड़बड़ है इस क्वेश्चन में, यहां 12 आना चाहिए था। चलो कोई नहीं, इस पे आ जाओ। अगला वाला क्वेश्चन आ चुका है 2 3 1 1, फटाफट 4 5 2 9। अगला आ गया क्वेश्चन मार्क 8 9 8 9। अगला बताओ क्या होगा आंसर, बहुत ही बढ़िया, चलो बहुत जल्दी जल्दी बताओ क्या आंसर होगा, बहुत ही बढ़िया। चलिए 14 2 16 2 18, वो लॉजिक नहीं है बेटा, उसमें लॉजिक डिफरेंस आएगा। तो बेटा मोहित वर्मा, चित्रा, किट्टी, फटाफट जिसका बताओ नंबर सीरीज का आंसर क्या होगा। तो भैया इसका डिफरेंस ले लेते हैं, ये कितना है 4529 है, ये कितना है 4529 हो गया, इसको माइनस कर दो डिफरेंस में, 2 3 1 1, 9 में से 8 गया तो 1 गया तो 8, 2 में से 1 गया तो 1, 5 में से 3 गया तो 2, 4 में से 4 2 गया तो 2, यानी कितना आया 2 2 1 8 जोड़ेंगे, ठीक है ना। अब यहां पे चलो, अब क्या करना है, तो 2 2 8, अब कितना है 4 5 2 9 आ गया। अब इसमें जोड़ना है 2 2 2 4, क्या जोड़ना है 2 2 4, तो 9 और 4 13 की 3, 1 कैरी, 2 2 4 और 1 5, 5 और 2 7, 4 2 और 6, तो कितना आ गया, तो यहां पे आ रहा है 6 7 5 3, ठीक है ना, 6 7 5 3 आएगा, यानी कि अब की बार जोड़ना है 2229, क्या जोड़ना है 2224, और अब की बार क्या जोड़ना है, तो यहां पे जोड़ना है 2224 में 18 और 6 24, 24 में 6 जोड़ना है, 18 और 8 कितना था 36, और 2224 है ये, एक मिनट रुको, 2224 था, कितना था 2224, ठीक है ना। चलो भाई सर ऐड करेंगे सभी को 50 आएगा पहले वाले क्विज में। चलो भाई सबको ऐड करके 50 आएगा। अच्छा भाई पहले वाले क्विज में देखो, पहले वाले क्विज की कह रहे थे कि इसमें 50 आएगा, तो कितना 50 आएगा देख लेते हैं एक बार। 50 की बात आ रही थी तो देखो यहां पे देखो 26 और 10 कितना हो गया, तो एक बार बता देता हूं, 26 और 14 40, निकता देख लो बेटा, 40 और 10 कितना हो गया 50 हो गया, 16 और 12 कितना हो गया 28 10 38। तो देखो भैया यहां पे देख लो, 16 ये आ गया, 22 ये आ गया, 12 ये आ गया, 6 2 8 2 10 की 0 1 आ गया, 2 3 4 और 5 बिल्कुल है, 50 ये भी आ जाएगा, एक लॉजिक 50 ये आ जाएगा, 50 ये आ गया, 18 और 18 कितना हो गया 36, 36 में 14 जोड़ोगे तो भी क्या आएगा 50 आएगा। तो सही है भैया 14 यानी कि सी ऑप्शन हो सकता है बिल्कुल।
चलिए तो क्लियर हो गया, 18 18 14, बहुत बढ़िया शानदार गजब। चलिए तो मोहित वर्मा, निकिता चार, यहां तक बात सबको समझ में आ गई। फटाफट थम्स अप कर दो, यहां तक बात सबको क्लियर हो गई। तीनों का तीनों कॉलम का सम कितना आ गया, तो तीनों के तीनों कॉलम का सम कितना आ गया, 50 आ गया। कितना आ गया, 50। यहां तक बात सबको क्लियर हो गई। चलो बेटा बहुत ही बढ़िया, सुनील मिश्रा, मोहित वर्मा। चलो बेटा एक और क्वेश्चन देता हूं शानदार नंबर सीरीज का। चलो एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, बहुत बढ़िया शानदार 50 आ गया। चलिए एक क्वेश्चन और बताओ बेटा, इसका आंसर क्या होगा। 2 3 1 1 4 5 2 9, जल्दी से इस पर आ जाओ। अभी मैं बता रहा था इसको, फिल इन the blanks 8989 का कोड क्या होगा। चलो भाई जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। चलिए बहुत बढ़िया निकिता, चित्रा, मोहित वर्मा, बहुत ही बढ़िया शानदार। अगला क्वेश्चन आ चुका है, जल्दी बताओ क्या होगा। चलिए भाई जल्दी जल्दी बता दिए क्या होगा। एक और क्वेश्चन नंबर सीरीज ऑप्शन बताओ कौन सा होने वाला है, फटाफट बता दो, जल्दी जल्दी बताएंगे क्या आंसर होगा। चलिए भाई आंसर बताइए, ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा, डी आएगा, फटाफट बताइए अपना आंसर क्या होने वाला है। चलिए तो नंबर सीरीज बी होगा। चलिए भाई 6 3 5 3 होगा। लॉजिक के साथ क्या बात है, बी बी बी, सभी लोग बी की तरफ बढ़ रहे हैं। तो आगे बताओ क्या होगा। निकिता चार, चित्रा, किट्टी बेटा जल्दी जल्दी बताओ बेटा क्या आंसर होगा, फटाफट बता दो। मोहित वर्मा जल्दी ने बताया कि भाई बी होगा। अब बी किस तरीके से आया लॉजिक के साथ बताओ, वैसे डिफरेंस लोगे तो कुछ आइडिया लग सकता है। चलो जल्दी जल्दी बताइए मेरे भाइयों क्या आंसर होगा। बहुत ही बढ़िया शानदार। तो देखो मेरे बच्चों तुरंत देखो, यहां पे कुछ भी नहीं था, अंतर ज्ञात कर लो। ये कितना है 4 5 2 9, इसमें से माइनस करो कितना, 2 3 1 1 को माइनस कर दो बेटा। तो ये 9 में से 1 गया तो 8 आएगा, 2 में से 1 गया तो 1 आएगा, 5 में से 3 गया तो 2 आएगा, 4 में से 4 गया तो 2, यानी कि 2218। 2311 में अगर 2218 जोड़ेंगे तो कितना आएगा बच्चा, तो आपका आएगा 5 4 5 2 9, 4 5 2 9 आ गया। अब बी ऑप्शन ही कहते हो, अगर 6 3 5 3 में से अगर बेटा आपके अकॉर्डिंग चलते हैं तो 4 5 2 9 आया, ठीक है ना। 13 में से 9 गया तो 4, 4 में से 2 गया तो 2, ठीक है ना। और यहां पे कितना था, 13 में से 9, 4 में से 2 गया तो 2, 13 में से 5 गया तो 8 आया, ठीक है ना। और 5 में से 4 आएगा तो कितना आएगा, यहां देखो 13 में से 9 गया तो 4 आ गया, ठीक। यहां पे कितना था 4, 4 में से 2 गया तो 2, 13 में से 5 गया तो 8, 5 में से 13 गया तो 1824 आ गया, बिल्कुल। अब कितना आ गया, 1824 आ गया, ठीक है ना। 1824 यानी कि कितना आ गया 1824, सॉरी 2224 आया। कितना आया 2224 आया। अब कितना आएगा तो 2224, आंसर कितना आ गया 6 3 5 3 आया। 18 6 24, अब की बार आया 2234 आएगा। कितना आएगा 34। पहले 18 और 6 24 हो गया, 24 और 8, 8 कितना हो जाएगा तो 24 और 8 कर लो तो 32 हो जाएगा।
कितना हो जाएगा? 32 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 32 हो जाएगा, 32 हो जाएगा। आंसर क्या आएगा? 6353। बहुत बढ़िया। चलिए भाई क्लियर हो गया। चलिए तो 6353 the correct answer, बिल्कुल भैया बी वाला होगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, एक बार बता दो क्लियर है यहां तक। चलिए तो दोनों का अंतर सबको समझ में आ गया। 6 3 5 3 बिल्कुल सही जवाब होगा। 18 होगा, फिर 24 होगा, फिर 32 होगा। चलिए अगले वाले पर आते हैं। अगला वाला था बेटा 29, अगले वाले पर आ जाओ, यहां तक बात सबको क्लियर है। 29 इंटू 48 is equal to 576 आया। 35 इंटू 16 is equal to 90 आया। फटाफट बताइएगा। 22 इंटू 46 is equal to 96 आया। और अगला कहा जाता है 42 इंटू 17 बराबर क्या आएगा? जल्दी बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा फटाफट। चलिए समझ में नहीं आया बेटा, उसमें क्या दिक्कत वाली बात थी? दोनों का डिफरेंस लेना था। पहले 2218 था, फिर 2224 था बेटा, और फिर 2232 आया चित्रा। चलो क्लियर हो गया। इस वाले क्वेश्चन का आंसर बताओ। 29 इंटू 48 576 आया, 35 इंटू 16 90 आया, 22 इंटू 46 कितना आया 96, और 42 इंटू 17 क्या आएगा? फटाफट बता दो। मोहित वर्मा, पीके, दिकिता चाहर, फटाफट मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है। देखते हैं कौन देगा जवाब सबसे पहले, फटाफट। चलिए भाई तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा जल्दी बताइए। ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा या डी आएगा? फटाफट बता दो शानदार तरीके से बच्चों। क्या आएगा? बी आएगा। बहुत बढ़िया, बी यानी कि 286 आएगा। चलिए भाई सब लोग कह रहे हैं बी की तरफ बढ़ रहे हैं, बी कैसे आएगा जल्दी जल्दी लिख दो भाई, बी ही आएगा। तो चलो भाई बी होने वाला है, क्या होने वाला है? तो देखो बहुत ही इजी था। कैसे इजी था बच्चा, देखते बन जाता। 2 का गुणा 9 से करना है, 9 का गुणा 4 से करना है, 4 का गुणा 8 से करना है, सारी संख्याओं का गुणा करना है। 2 नाम 18, 18 चक कितना हो गया 72, 72 का 8 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ गया 576। सारी की सारी संख्याओं का मल्टीप्लाई करना। बहुत बढ़िया चित्रा। 3 गुणा 5 गुणा 1 गुणा 6, 3 पंजे 15 छिक्के 90 आ गया। फिर यहां पे 2 गुणे 2 सारे डिजिट का मल्टीप्लाई 4 गुणे 6 तो कितना आएगा 96 आएगा। अब देखो 4 का गुणा 2 से करोगे, 1 का और 7 का, तो देख लो मेरे भैया 4 दूनी 8 आ गया और 8 सत्ते कितना 56 आ गया। तो आंसर क्या आएगा, ए वाला आ गया। चलो भाई ठीक है ना। बी कहां से आ गया बेटा, बी कहां से आएगा? सारी संख्याओं का मल्टीप्लाई करोगे तो देखो यहां पे 4 दूनी 8, 8 एकम 8, 8 सत्ते 56 आएगा, यानी कि ए आएगा ना कि बी आएगा।
करके देख लो भाई, क्लियर हो गया। मोहित वर्मा, करिश्मा, चित्रा, बेटा बी नहीं होगा, सारी की सारी डिजिट का मल्टीप्लाई करना है। 9 दूनी 18 हो गया, 18 का चक 72 हो गया, 72 अट्टे कितना हो गया, 576 हो गया। 3 पंजे 15, 15 एकम 15, 15 छक्के 90 हो गया, बहुत बढ़िया। 2 दूनी 4, 4 चक 16, छक्के 96 हो गया। यही लॉजिक यहां लगा दो बच्चा, तो क्या होगा, 4 दूनी 8, 8 एकम 8 और 8 सत्ते 56। एक बार थम्स अप करेंगे, शानदार बेटा। आर के मिश्रा, सुनील मिश्रा, चित्रा, क्या बात, करिश्मा, फटाफट आ जाइए शानदार तरीके से। यहां तक बात सबको क्लियर हो गई। तो चलिए भाई अब करते हैं चैप्टर की शुरुआत। आज हम बिल्कुल बेसिक से पढ़ने वाले हैं, क्या बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ेंगे सिटिंग अरेंजमेंट चैप्टर को। तो हो जाओ तैयार और पढ़ने वाले हैं सिटिंग अरेंजमेंट का कॉन्सेप्ट। क्या बात है, चलिए बहुत बढ़िया, समझ में आ गया सबको। चलिए भाई, तो सबसे पहले बात करते हैं सिटिंग का मतलब क्या होता है, बैठना। अरेंजमेंट का मतलब क्या होता है बच्चों, व्यवस्था। तो देखो जब भी क्वेश्चन आएगा सिटिंग अरेंजमेंट में तो basic concept of linear arrangement का देखो। लीनियर में क्या होगा बेटा, रो और कलम होगा, पंक्ति या स्तंभ। जब भी क्वेश्चन आएगा वो दो तरीके से आएगा। पंक्ति में कुछ लोग बैठे होंगे, या तो उनका फेस कहां की ओर होगा, या तो उनका फेस होगा नॉर्थ की ओर बेटा, नॉर्थ यानी कि उत्तर की ओर होगा, या उनका फेस होगा बेटा साउथ की ओर। कहां की ओर, साउथ यानी कि दक्षिण की ओर। एक एक चीज नोटिस करना, या तो उनका फेस उत्तर की ओर होगा या उनका फेस साउथ की ओर होगा। अगर पर्सन का फेस उत्तर की ओर है तो ये हमारा लेफ्ट कहलाएगा, यानी कि ये कहलाएगा बायां छोर। क्या कहलाएगा हिंदी में, बायां छोर कहलाएगा। अगर राइट हैंड है तो ये क्या कहलाएगा, दायां छोर। एक एक चीज बताऊंगा बिल्कुल बेसिक से, तो ये कहलाएगा दायां छोर हिंदी में। अगर पर्सन का फेस साउथ है तो ये हो जाएगा दायां छोर, राइट वाला, ये क्या कहलाएगा, दायां छोर हो जाएगा। और बेटा ये ध्यान रखना, अगर पर्सन का फेस लेफ्ट की ओर है तो ये क्या कहलाएगा मेरे बच्चों, बायां छोर। ठीक है ना, बहुत सिंपल भाषा में समझाता हूं। अगर मेरा फेस यहां है, उत्तर की ओर है, तो ये वाला जो हिस्सा है ना वो आपका लेफ्ट कहलाएगा, बायां, और ये क्या कहलाएगा, राइट यानी कि दायां। अपना बायां बायां होगा, अपना दायां दायां होगा, ये बायां छोर होगा और ये दायां छोर होगा। अगर पर्सन का फेस साउथ है तो ये आपका राइट यानी कि दायां छोर है और ये लेफ्ट यानी कि बायां छोर। Is it clear? यहां तक सबको समझ में आ गया कि कब बायां चलते हैं कब दायां चलते हैं। अगर पर्सन का फेस उत्तर है तो ये लेफ्ट हो जाएगा, ये राइट हो जाएगा। अगर पर्सन का फेस साउथ है बच्चों तो ये क्या हो जाएगा, राइट, और ये क्या हो जाएगा, लेफ्ट। एक बार थम्स अप कर दो, क्या पहला कॉन्सेप्ट सबको क्लियर हो गया? जल्दी बता दो फटाफट। मोहित वर्मा, निकिता चार, किट्टी, फटाफट बता दो शानदार तरीके से मेरे बच्चों, क्या सबको क्लियर हो गया कि लेफ्ट राइट क्या होता है? जल्दी से लिख डालो, बहुत ही बढ़िया शानदार बच्चों, गजब। तो जल्दी से लिख डालो और बता दो कि यहां तक बात सबको समझ में आ गई क्या नहीं आ गई। चलिए यहां तक बात सबको समझ में आ गई। करिश्मा, पीके, आरके, बहुत ही बढ़िया। निकिता चार, यहां तक बात सबको क्लियर है। दूसरा कॉन्सेप्ट देखो, देखो अगर मैं बात करूं सर्कुलर में कुछ लोग बैठे सर्कुलर अरेंजमेंट में, तो दो केस बनेंगे, या तो फेसिंग टू the centre, केंद्र का सामना कर रहे होंगे, या होगा बेटा फेसिंग आउटसाइड the centre, केंद्र के बाहर की ओर। तो जब भी सेंटर की ओर बैठे हैं फेस करके तो क्या बनेगा, जैसे मैंने माना ये सर्कल है मेरा, ये वृत्त है, अब यहां पे कुछ लोग बैठे हैं, सबका फेस कहां की ओर है, सेंटर यानी कि केंद्र की ओर दे रखा है, ठीक है ना। अब ऐसा भी हो सकता है कि यहां पर इस तरीके से आ जाए कि एक सर्कल बना हुआ है और पर्सन का फेस आउटसाइड यानी कि बाहर की ओर देख रहे हैं, कहां की ओर देख रहे हैं, बाहर की ओर। तो ध्यान रखना जब पर्सन का फेस सेंटर की ओर होगा तो ये कहलाएगा क्लॉकवाइज। क्या कहलाएगा, घड़ी की दिशा। तो क्लॉकवाइज क्या कहलाएगा, तो ध्यान रखना क्लॉकवाइज हमेशा लेफ्ट कंसीडर होगा, यानी कि इसे कहेंगे बायां। क्या कहेंगे, बायां। और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बच्चों एंटी क्लॉकवाइज। क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज बोले तो राइट होगा, राइट का मतलब हिंदी में कहा जाता है दायां। तो ध्यान रखना मेरे दोस्तों, सिंपल सी बात है कि अगर आपको क्या करना, अगर पर्सन का फेस सेंटर की ओर है, ठीक है ना, तो ये आपका लेफ्ट यानी कि बायां होगा और ये क्या कहलाएगा, राइट यानी कि दायां। अगर पर्सन का फेस बाहर की ओर है तो ध्यान रखना ये क्लॉकवाइज तो रहेगा, बट ध्यान रखना लेफ्ट किस में चेंज होगा, राइट में होगा। किस में, राइट में। और ये किस में होगा, तो ये होगा एंटी क्लॉकवाइज होगा, एंटी क्लॉकवाइज, और ये हो जाएगा आपका लेफ्ट। तो ध्यान रखना कब दायां होगा कब बायां होगा। चलो भाई, तो ये बायां हो जाएगा और ये दायां। यहां तक बात सबको क्लियर समझ में आ गई। कैसे देख लो, सिंपल बात है बेटा, सिंपल भाषा में समझो। अगर पर्सन का फेस सेंटर की ओर है, केंद्र की ओर देख रहे हैं, तो ये आपका लेफ्ट हो जाएगा बायां, और ये क्या हो जाएगा, राइट यानी कि दायां, यानी कि अपना बायां बायां होगा और अपना दायां क्या होगा, दायां होगा। Is it clear? यहां तक सबको बात समझ में आ गई। दूसरा बेटा ध्यान रखना, अगर पर्सन का फेस बाहर की ओर है तो ये क्या कहलाएगा, क्लॉकवाइज यानी घड़ी की दिशा दायां कहलाएगी और घड़ी की विपरीत दिशा बायां कहलाएगी। Is it clear? यहां तक बात सबको क्लियर हो गई समझ में? एक बार कर दो थम्स अप। यहां तक बात सबको समझ में आ गई होगी कि कब हमारा लेफ्ट होता है और कब हमारा राइट होता है। मेरे प्यारे बच्चों ये बात ध्यान रखना, अपने माइंड में रख लीजिएगा। अगर पर्सन का फेस सेंटर की ओर है तो क्लॉकवाइज हमारा लेफ्ट होगा, एंटी क्लॉकवाइज राइट होगा। अगर पर्सन का फेस आउटसाइड की ओर है तो क्लॉकवाइज राइट होगा और एंटी क्लॉकवाइज लेफ्ट होगा। Is it clear? चलिए भाई, यहां तक सबको बात समझ में आ गई होगी बखूबी, तो बहुत ही बढ़िया। आगे चलते हैं। आगे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूं, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना। एक मैंने लाइन मानी, एक पंक्ति मानी। पंक्ति में मैंने कहा इन सबका फेस मैंने नॉर्थ की ओर अज्यूम किया, तो ये मेरा क्या हो गया, लेफ्ट यानी कि बायां हो गया, ठीक है ना। और ये क्या हो गया बेटा, राइट यानी कि दायां।
ये क्या हो गया? राइट यानी कि दायां। एक एक चीज, ठीक है ना। पहला कंडीशन है A sit third to the left of B, A B के बाएं तीसरे स्थान पर बैठा है। अब बताओ ए जो है वो बी के बाएं तीसरे स्थान पर बैठा है, तो सबसे पहले किसको बिठाएंगे, बी को या ए को? जल्दी लिख दो कमेंट सेक्शन में। ए जो है वो बी के बाएं तीसरे स्थान पर बैठा है, इसका मतलब सबसे पहले हम किसको बिठाएंगे? जल्दी से बताओ किट्टी, चित्रा, निकिता, फटाफट बताओ मेरे प्यारे बच्चों। मैंने कहा ए बी के बाएं तीसरे स्थान पर है, इसका मतलब सबसे पहले हम किसको बिठाने वाले हैं बेटा? तो सबसे पहले बताओ किसको बिठाएंगे, ए को बिठाएंगे या बी को? फटाफट बता दो कमेंट सेक्शन में कि अगर ए जो है वो बी के किसके रिस्पेक्ट में बात हो रही है, तो भैया किसके रिस्पेक्ट में बात हो रही है, तो ध्यान रखना, गलती ना करना। ए जो है वो किसके है, तो बी के थर्ड लेफ्ट में है। तो सबसे पहले कौन आएगा? बी आएगा। बी का एक लेफ्ट हो गया, दो लेफ्ट हो गया, तीन, तो यहां कौन आएगा? ए आएगा। ए बी के थर्ड लेफ्ट में, 1 2 3। अगला आता है who is second to the right of C, जो कि सी के दाएं दूसरे स्थान पर है। अब ये हु आया, किसका? Who. Who किसको रिप्रेजेंट करेगा? बी को। किसको बेटा? बी को रिप्रेजेंट करेगा। हु किसको रिप्रेजेंट करेगा? बी को। बहुत ही बढ़िया, शानदार मेरे बच्चों। हु किसको रिप्रेजेंट करेगा? बी को, यानी B is second to the right of C. B जो है वो सी के सेकंड राइट है, तो यहां कौन बैठेगा? सी। इसका एक राइट, दो राइट, यानी कि सेकंड राइट हो गया। क्या हो गया बच्चों? सेकंड राइट हो गया। तो ध्यान रखना, अगर सेंटेंस बीच में हु आ जाएगा, अगर सेंटेंस बीच में विच आएगा, अगर सेंटेंस बीच में हुम आएगा, अगर सेंटेंस बीच में हु जाएगा, अगर इनमें से कोई भी वर्ड आएगा तो नोट करना ये हमेशा सेकंड पर्सन को इंडिकेट करेगा। किसको करेगा? सेकंड पर्सन, यानी कि दूसरे वाले व्यक्ति को निरूपित करेगा। ध्यान रखना, अगर सेंटेंस बीच में हु यानी कि जो की आ जाए, हिंदी में जो की आ जाए, ठीक है ना, विच माने जिसका आ जाए, ठीक है ना, जिसका आ जाए, हुम माने जिसको आ जाए, जिसको आ जाए, ठीक है ना, या जिसकी आ जाए, कुछ भी आ जाए तो ध्यान रखना ये बेटा सेकंड पर्सन को इंडिकेट करेगा। किसको करेगा? सेकंड पर्सन को। बिल्कुल सही जवाब बी को इंडिकेट करेगा। Is it clear? बहुत ही शानदार बेटा, आपको नॉलेज होती गई है, बहुत ही बढ़िया। चलो अब अगले वाले पर आते हैं। अगला वाला कहता है बेटा, यहां पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, उसके बाद क्वेश्चन आएंगे। अगर मैंने कहा किसी पर्सन का फेस नॉर्थ की ओर है तो आपको पता है ये हमारा लेफ्ट हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा? राइट। यानी कि लेफ्ट को हिंदी में क्या बोलते हैं? बायां, और राइट को क्या बोलते हैं? दायां। ठीक है। अब यहां देखो क्या कहता है, P sit second to the right of Q, P Q के दाएं दूसरे स्थान पर है। कौन है बेटा? जल्दी बताओ किट्टी, चित्रा, फटाफट बताओ। क्या कह रहा है कि P जो है वो Q के सेकंड राइट बैठा है, तो सबसे पहले मैं किसको बिठाऊंगा जल्दी से बता दो। चलिए सर सी राइट में बैठेगा, बहुत ही बढ़िया। चलिए मैं बात कर रहा हूं पी और क्यू के बारे में, तो पी बैठेगा। चलो भैया पी बैठेगा, बहुत ही बढ़िया, शानदार, बहुत ही गजब। तो सुन लो मेरे भैया कि पी क्यू के कहां बैठेगा, राइट में। तो सबसे पहले हम क्यू को बिठाएंगे। किसको? क्यू। मैंने क्यू बनाया और क्यू का राइट अपना राइट होगा, यानी कि एक राइट हो गया, दो राइट हो गया। यहां कौन बैठेगा? पी। पी जो है वो क्यू के दूसरा राइट बैठेगा। पी कहां बैठेगा? क्यू के दूसरा राइट। तो यहां पे क्यू है और यहां पे क्या होगा? पी होगा। चलो बेटा यहां तक क्लियर हो गया। सर सी को समझा दो, वो तो निकल गया बेटा, उसमें तो कुछ था ही नहीं, वो तो बी था। B is second to the right of C, B C के सेकंड राइट, तो सी तो यहीं बैठेगा ना, एक और दो, इसमें क्या दिक्कत थी, ठीक है ना। चलो तो क्या कह रहा है, P sit second to the right of Q, P Q के राइट बैठा है, एंड आ गया, and is third to the left of R, यानी पी क्यू के दाएं दूसरे स्थान पर है और आर के बाएं तीसरे स्थान पर। अब मुझे बताओ आर किसको इंडिकेट करेगा? यहां पे क्या आया? एंड आया, एंड यानी कि और किसके बारे में बात कर रहा है, बस यही पॉइंट समझाना है। जैसे मैंने बताया था हु किसके बारे में बात कर रहा है, तो जल्दी बता दो एंड किसके बारे में बात करेगा, फर्स्ट पर्सन के बारे में बात करेगा या सेकंड पर्सन के बारे में बात करेगा? जल्दी बता दो मेरे बच्चों, जो आपका एंड आया है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, फटाफट बता दो, शानदार। चलो भाई, पी क्यू के दाएं दूसरे स्थान पर है और आर के बाएं दूसरे स्थान पर। तो नोट करना, जब भी एंड आता है वो फर्स्ट पर्सन को इंडिकेट करता है, और फर्स्ट पर्सन कौन है? पी है, बिल्कुल सही। पी के बारे में बात कर रहा है, यहां पे क्या रखना पड़ेगा? पी। पी आर के बाएं तीसरे स्थान पर है। पी कहां बैठा है? बिल्कुल बेटा फर्स्ट को इंडिकेट करेगा, पी आर के बाएं तीसरे स्थान पर है, तो यहां पे कौन आएगा? आर आएगा, तभी तो बायां होगा, एक बायां, दो बायां और ये हो गया तीन बायां, तभी तो पी आएगा थर्ड लेफ्ट, तभी तो पी थर्ड लेफ्ट यानी कि बायां तीसरा होगा। यहां पे आर रखूंगा तभी तो बायां तीसरा होगा ना बेटा, 1 2 3, क्लियर हो गया। तो भैया एक बात ध्यान रखना, अगर सेंटेंस के बीच में एंड आएगा, अगर सेंटेंस के बीच में व्हाट आएगा, अगर सेंटेंस के बीच में यट आएगा या वाइल आएगा, नोट कर लो एक एक चीज बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड का मतलब क्या हो गया? अगर और आएगा या आपका लेकिन आएगा, लेकिन आएगा या यट माने अभी तक आएगा, अभी तक आएगा या जब की आएगा, अगर इनमें से कोई भी बड़ा आएगा तो ये किसको इंडिकेट करेंगे? नोट कर लेना, ये हमेशा फर्स्ट पर्सन को इंडिकेट करेंगे। किसको इंडिकेट करेंगे? फर्स्ट पर्सन को। अगर सेकंड क्या आ जाए, एंड आ जाए, और आ जाए, बट यानी कि लेकिन आ जाए, यट माने अभी तक आ जाए, वाइल माने जब किया जाए। अगर इनमें से कोई भी वर्ड आ जाए सेंटेंस के बीच में तो ध्यान रखिएगा बच्चा, ये हमेशा फर्स्ट पर्सन को इंडिकेट करेगा। किसको करेगा? फर्स्ट पर्सन को। बिल्कुल सही बोला आर रजा ऑफिशियल, बिल्कुल सही जवाब, पी को इंडिकेट। बहुत ही बढ़िया, शानदार। एक बात तो क्लियर है। चलो भाई एक बार थम्स अप कर दो। अब आते हैं क्वेश्चंस पर। अब सारी चीजें क्लियर हो चुकी है, अब आ जाओ एक बार क्वेश्चंस पर। चलिए तो हो जाओ तैयार। तो एक बार क्वेश्चंस लेके आते हैं शानदार वाले। तो किट्टी चित्रा बहुत ही बढ़िया, मोहित वर्मा, पी रजा जी बहुत बढ़िया, ऑफिशियल जी क्या बात है। तो हो जाओ तैयार। और अब आने वाले हैं क्या क्वेश्चंस। चलिए भाई तो फटाफट हो जाओ तैयार, चलिए कर लिए फटाफट। चलिए शानदार, ये आ चुका पहला क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर। बनाइए बेटा क्या दिया जा रहा है। पहला क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर है। कितने मेंबर है? 6 मेंबर है, इनको बिठाना है, ठीक है ना। तो 6 मेंबर है, इनको बिठाना है। जल्दी जल्दी फटाफट बताओ क्या आंसर होगा। सर are left में समझ में नहीं आया बेटा। आर बेटा किट्टी बहुत सिंपल था, इसमें आर वाला ये था, आर लास्ट में स्पेस बिठाया था क्योंकि पी को थर्ड लेफ्ट में बिठाना था, 1 2 3, इस वजह से आर बिठाया था लास्ट में बेटा। चलो अब क्वेश्चन पे आएंगे तो और चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो चलो भाई जल्दी जल्दी बना दो क्वेश्चन। और क्वेश्चन कह रहा है who are the neighbour of Mukesh. Mukesh का नेबर कौन है, जल्दी से मुझे बता दो। क्वेश्चन को कर लो सॉल्व और बता दो कि भाई मुकेश का नेबर है कौन। चलो तो फटाफट बताओ मुकेश का पड़ोसी कौन है, ये मुझे जल्दी से समझा दो कि मुकेश का पड़ोसी कौन होने वाला है। फटाफट बताओ जल्दी जल्दी, सब समझी से जल्दी जल्दी बताएंगे सभी लोग फटाफट कि भाई यार मुकेश का नेबर। ले जी सी आ गया। चलो भाई आंसर भी आ गया, सी होगा। क्या होगा? सी। चलिए भाई सी होगा, सी होगा। बहुत ही बढ़िया, शानदार, गजब मेरे भाइयों, बहुत ही सिंपल शब्दों में समझो, सी आ रहा है। चलिए क्या आ रहा है? सी आएगा। चलिए बाकी लोग बताइए क्या आंसर होगा। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। जल्दी जल्दी बताओ क्या आंसर होगा। सी होगा निकिता चाहर, किट्टी, चित्रा, रजा जी फटाफट बताओ इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद क्या आंसर बनेगा। चलिए जल्दी जल्दी बता दीजिए मेरे बच्चों क्या होने वाला है। सी होगा। मोहित वर्मा का भी सी आ गया, निकिता चार सी, चित्रा सी, बहुत ही बढ़िया, गजब, सबका आंसर सी आ रहा है, यानी कि प्रीति और पंकज। चलिए बच्चों एक बार मैं बता देता हूं किस तरीके से क्वेश्चन करना है। तो देखो कितने फ्रेंड है, 6 friends are sitting around a circular table facing the centre. जब भी 6 मेंबर हो तो बेटा 6 लाइन ड्रॉ कर लो। कितनी लाइन ड्रॉ करनी है? 6। तो 6 लाइन खींच लो आप लोग और यहां पे इन सबका फेस कर दो सेंटर की ओर। अब आप सबको पता है जब भी पर्सन का फेस सेंटर होता है तो ये हमारा लेफ्ट यानी कि बायां कहलाएगा, ये राइट यानी कि दायां कहलाएगा। ये बायां हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा बेटा? दायां हो जाएगा। अब आगे आ जाओ, अब क्या कहता है, पहली कंडीशन है Deepa is between Prakash and Pankaj. Deepa जो है वो प्रकाश और पंकज के बीच में बैठी है। मैंने यहां पर माना दीपा यहां है, ठीक है ना। अब प्रकाश और पंकज के बीच में बैठी है, ठीक है ना। यहां पे प्रकाश भी आ सकता है और यहां पे कौन आ सकता है, पंकज आ सकता है, क्योंकि दो पॉसिबिलिटी है। यहां पे पंकज आ सकता है और यहां पे कौन आ सकता है, प्रकाश भी आ सकता है। बट हां, दीपा बीच में आएगी, ये बात क्लियर है, ठीक है ना। आगे चलो, Preeti is between Mukesh and Lalit. यहां पे नहीं बनाता हूं, यहां पे लिख लेता हूं कि प्रीति जो है वो मुकेश और ललित के बीच में है। मुकेश और ललित के बीच में कौन बैठी है बेटा, प्रीति बैठी है। Prakash and Mukesh are opposite to each other. चलो, प्रकाश और मुकेश अपोजिट बैठे हैं। अगर प्रकाश यहां बैठता है तो यहां मुकेश बैठेगा, तो यहां प्रीति और ललित बैठ सकता है। अगर यहां प्रकाश नहीं बैठता, यहां प्रकाश बैठता है तो यहां पे भी है। तो चलिए एक जगह प्रकाश को बिठाई लेते हैं तो चीजें क्लियर समझ में आ जाएंगी। चलो, तो पहली क्या है, तो पहली कंडीशन थी दीपा बैठा है प्रकाश के बीच में, ये प्रकाश है सपोज, और ये क्या हो जाएगा, दीपा किसके बीच में बैठी है, प्रकाश और पंकज के बीच में। तो भैया ये देख लो, ये प्रकाश हो गया और ये क्या हो गया, पंकज हो गया। यानी कि दीपा बैठ गई प्रकाश और पंकज के बीच में। अब प्रकाश के अपोजिट कौन बैठा है, तो मुकेश बैठा है। ये मुकेश जी हो गए, मुकेश हो गए। और मुकेश के बीच में और ललित के बीच में कौन बैठी है, तो ललित के बीच में मुकेश के बीच में प्रीति बैठी है। कौन बैठी है, प्रीति। लो बैठ गई, तो भाई बैठ गई प्रीति की पूरी की पूरी। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है देख लो कि who are the neighbour of Mukesh. Mukesh के नेबर कौन कौन है, तो दीपा और कौन है, मुकेश का नेबर कौन है, प्रीति और पंकज। प्रीति और पंकज है तो सी वाला करेक्ट होगा, ना कि बी वाला। बहुत ही बढ़िया, सी वाला एकदम सही जवाब। एक बार थम्स अप कर दो कितने लोगों का सही था, फटाफट आ जाओ। चित्रा, पंकज, फटाफट, निकिता, चाहर, जल्दी जल्दी बताओ बेटा कितने लोगों का सही था आंसर। तो आंसर क्या आएगा, सी वाला करेक्ट होगा। क्या होगा बच्चा, सी वाला एकदम से करेक्ट हो जाएगा। तो मोहित वर्मा, आर के, चित्रा, फटाफट बता दो कितने लोगों का सही था। बहुत ही शानदार जवाब। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, गजब मेरे भाइयों, क्या बात है। एक बार थम्स अप कर दो। आज का चैप्टर बहुत शानदार है भैया, सिटिंग अरेंजमेंट यानी कि बैठक व्यवस्था के बारे में बात कर रहे हैं। फटाफट बता दो, यहां तक बात सबको समझ में आ गई। चलिए भाई यहां तक क्लियर हो गया। अब चलते हैं भैया, यहां तक बात सबको समझ में आ गई। एक जरूरी इंफॉर्मेशन सुन लीजिए आप सभी लोग फटाफट, एक जरूरी इंफॉर्मेशन आपके लिए है। कल सुबह कल सुबह 8 बजे डाइस पढ़ाया जाएगा। क्या पढ़ाया जाएगा? कल सुबह 8 बजे की सूचना है, आपको पढ़ाया जाएगा डाइस। क्या पढ़ाया जाएगा? डाइस पढ़ाया जाएगा, पासा पढ़ाया जाएगा। क्या? पासा पढ़ाया जाएगा। ये छुट्टी मत कर लेना, कल सुबह के लिए नोट कर लो बेटा। चित्रा, निकिता, मोहित वर्मा, छुट्टी मत करना। कल भैया 8 बजे जुड़ जाना शानदार रमन सर के साथ। 8 बजे पढ़ना है क्या? डाइस। क्या पढ़ना बेटा? डाइस यानी कि पासा। तो are you ready for dice? जल्दी बता दो कमेंट सेक्शन में। आपको पता है कि 8 बजे कल क्या होना है? डाइस यानी कि पासा। कितने लोगों को पता है? फटाफट बताओ, जल्दी से बता दो बेटा। चित्रा, निकिता, मोहित वर्मा फटाफट बताएंगे। सुनील मिश्रा जी जुड़ चुके, क्या बात है, करिश्मा। तो बताओ भैया, कल सुबह 8 बजे का सबसे बड़ा सेशन, धमाकेदार सेशन होने वाला है, और वो है क्या मेरे भैया? तो कल सुबह का 8 बजे का डाइस यानी कि पासा होने वाला है। तो कितने लोग तैयार हैं? बिल्कुल रेडी हो जाना, और कल कराऊंगा क्वेश्चंस। तो चलिए भैया, आज की क्लास को देते हैं यहीं पर विराम, कल मिलते हैं। चलिए भाई, कल सुबह मुलाकात करेंगे एक नई एनर्जी के साथ। आज के लिए इतना ही। आज की क्लास चलिए बढ़िया लगी होगी आशा करता हूं। Thank you so much, bye bye.